हलो गाइस वेलकाम बेक टो माई चैनल आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं आइसर टिपर के बारे में आइसर टिपर वोल्व एंजिन के बारे में है कंपलीट इस्टेप अब्स टिप फूल टुरू से मिला जाए ईसमें आपको दिखाया जाएंगि इसमियादे दो och ग्रोन में दो राउंड ने किस तरीखेसे मिलये जाएं और इसकी प्रोसेस क्या हुता एं ट्रेपत किस तरीके बार काinskyसे मिले से एरो आता है और कौन सी टाइमिंग किस तरीके से मिलेगी कि हमकी और क्रेंग की टाइमिंग किस तरीके से आप मिला सकते हैं और इसी वीडियो में हम आपको दिखाएंगे रिंग पिश्टन के बारे में रिंग पिश्टन आप किस तरीके से लगा सकते हैं रिंग पिश्टन क्या code आ रहा है गाड़ी में क्या problem आ रही है या कुन सा fault code active आ रहा है वो सब हम किस तरीके से चेक कर सकते हैं वो हम आपको पूरा step by step process दे आएंगे तो वीडियो पर पूरा बने रही है आखिर तक और वीडियो को like और subscribe जरूर करें आप इस channel पर नहीं है तो तो वीडियो को सुरू करते हैं फटापर से बिना time waste किये चलिए कि अए्वाद का कि तो हम प्लाइब। दोस्तों यह है क्रेंट शाप्ट क्रेंट शाप्ट सर्विस की जा रही है और यह हमारे फिश्टन कनेक्टिंग रोड और ओइल पर्म और यह टेपिट चीडियां यहां पे सर्विस की जा रही है इनको अच्छी तरीके से सर्विस की जाती है थोया जाता है ताकि इन में डश्ट बगारा ना हो अच्छी तरीके से दोया जाता है यह हमारी क्रेंट शाप्ट लग चुकी है जैसा कि आप को वीडियो में देखने को मिल रहा है तो इस में आप कौन-कौन से गिरारिया लगेगी कौन सा आइडल गिर लगेगा और किस तरीके से टाइमिंग होगी वह सब आपको हम दिखाएंगे इसी वीडियो में एृप जिसोुगका ओड़ declarisant उस्ची मा घ्ले बैखो भीतार दिखाएंगे ृआपको जो он चांज नहीं दो हुआए फिजे के बिचालोर गोर दो आपका त्रेल अंट्रेल आपड़ा प्रदिया figan यह बता कर दो बता कर दो खैल लग बढद लिए बढद लिए यह ललो बड़ा हो यह लो कर दो अपने बया जिए बया ? आननोमर 105 जब शक्या चोटा आया यह आइडल कहे रहा है इसको आपको एरो का निसान देखना पड़ेगा इसका मार्क देखना पड़ेगा इसको आप टाइमिंग से ही सेट करें क्योंकि इसी में टाइमिंग है यहाँ पर आपको एरो का निसान दिख रहोगा दो जीरो आइडल गेर के उपपर हैं दो 0 दो गिरारियों के बीच में दो 0 और क्रेंट साफ्ट पे जो मारत आएगा वो एक एरो का निसान आएगा उसको और डबल 0 को बीच में रखना है यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से क्रेंट साफ्ट का आपको एरो का निसान नहीं दिख रहा होगा आगे वीडियो में आपको पूरी तरीके से अच्छी तरीके से दिखाई देगा यहाँ पर अभी आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा जो कर भी बालो घंट है यहाँ ओर यहाँ पर देखाई तरीके समय नहीं तो इसलिविश्ट कि यहाँ देट जाएं आ रहा है यहां इनलारी तरहें एक रहे धाया आए अ आए आए इस पोड़का निछी हाता है अ लेकिन वेकल में जीघिए इस Ça अ लेकिन वेकल में चीडि नोर्ट सोटे ही तो चार बोल्त है ते जोर टाइमिश जाही ना ती एक तीर में आरा ने जीरो जीरो पीच में बीच में नी आरा है करे 아ि या जो इस्onstना ब reckon प्रचफी प्रणा यह ओस्या यहां डे दोना इसरे ज़स दो वड़ाऊज के तर शाली कि कुष्धी का वन इस पर केम सेंसर सेंस करता है इसका गोटी उसता है? दोस्तों केम आइडल रहली में टाइमिंग यहां से कुछ इस तरीके से कुछ तरीके से ट्रिपल एक्स है तो off цвет बिव खर व dois इस पर heeft इंदक को आपको इस तरीके से टाइमिंग मिलानी हैम क्योंकि इसके उपर हमारा जो सेंसर आता है केम सेंसर, वो पूरा सेंस करता है यानि की कौन से पिश्टन पर फायरिंग करनी है और केम की क्या पोजिशन है तो वो सारी पोजिशन की इन्फरमेशन हमारे ईश्यू को मिलती है, तो उसी इसाफ से अगर यहां की टाइमिंग डूम होगी तो इस्यू सिगनल सही नहीं दे पाएगा समझे रहे हैं तो यही टाइमिंग हमारे को सही तरीके से मिलानी है इसके बाद इसके पर हेड जो रखना हैगा उसमें एक छोटी गिरा रही है उसे आप किसी भी तरह इसे लगा सकते हैं ठीक है और उसके उपर हमारी जो केम लगे तो उस पर एक एरो का निसान है उस एरो के निसान को आपको देखना है किस तरीके से रखना है वो हम आपको आगे बताएंगे ऐसन अप्रोंट भी कहाँ जा है अबिधर विडियो चल्दी चार गंटे चल्लेगी अबिधर चलूपर या इके चलूपर एक चलूपर एक चलूपर या रहर यह तोक कूपर लेके मची मच्चीचे नहीं है अगर उनक्वसर तायमील ही नहितनु नहीं हुआ है दोस्तों यहां से टाइमिंग मूंखमन हो चुकिए है अब यहां पर हाॉसिंग को फिट किया जा रहा है अच्छे तरीके से अनामोर लगा नगा ने चाहिए तकि लिगला को लिकेजीब नहीं हो और इस तरीके से यहां है यहां का प्रोसेस कंप्रेट हो चुका है अब पंप बाद में लग सकता है ठीक है कंप्रेसर बाद में लग सकता है इन में कोई टाइमिंग नहीं है आप जैसे चाहें वैसे फिट कर सकते हैं कर दोस्तों पिश्टन रिंग हमने फिट कर दिये हैं इसमें फिट करने में आपको काफिस होतानी रखनी पड़ेगी पिश्टन रिंग में ओएल रिंग का खास तोर पे आपको ध्यान रखना पड़ेगा ओएल रिंग थोड़ी से इसमें तूटने की चांस हो सकते हैं तो आपको काफी ज्यादा ध्यान से फिट करना पड़ेगा उसके बाद हम इसमें टॉर्क कर रहे हैं हेड हमारा फिटिंग हो चुका है और हेड में टॉर्क कुछ इस तरीके से कर सकते हैं आप देख सकते हैं सोयल भी डैपटी पर लेके इस तरीके से मारकर से मारक करके और फिर आपको बोल्ट को टाइट करना है जैसा है जो मारक आपने किया है वो पूरा गूम के उसी पोजिशन पर आता है पूरा एक राउंड गूमेंगा और बोल्ट आटोमेटी की फुल टाइट हो जाएंगे किस तरीके से कर सकते हैं टेपिट सेटिंग में सबसे पहले है आपको टेपिट गेज लेना पड़ेगा टेपिट गेज में आपको दो पतिया निकालनी है 40 और 50 mm की इंटेक में 40 mm और एक जौस में 50 mm की आपको फिलर गेज लेना है 40-50 इंटेक में 40 mm ट्रीक है तो दोस्तव हमें सबसे पहले यह समदना पड़ेगा टेपिट मिलाने से पहले कि इनमें इंटेक वॉल कौन सा है और एक जौस वॉ अगल कौन सा है जो उसके बाद हम इसमें सेटिंग करते हैं तो सबसे पहले हमें यह जानना है कि इंटेक वोल कौन सा है वो एक्चोस वोल कौन सा है तो इंटेक वोल हमारे पिछी की तरफ का जो इंटेक वोल है पिछे इंजिन के पिछी की तरफ का इंटेक वोल है और रेडिटर के आगी की तरफ का एक्चोस वोल है जाने कि जो आगी के वोल है एकटर में वो पीछे के जो वॉल है वह इन टैक वोल उसमाज रहें दस्था आगी की टरफ के ले़िटर की तरफ के एकटर्सरा और पीछी की तरफ के इन ट डेकर ठीक है तो जैसे हम सबसे पहले हम अगर TAPIT मिलते हैं पिर दूस्तों टेपीट मिलाने के दो प्रोसेस हैं एक प्रोसेस ये होता है कि फाइरिंग ओडर के साफ से मिलाना 1-2-1 सिलेंडर के पिष्टन यानि कि जैसे 6 सिक्स राउंड धुमाएंगे इंग को तो हम एक एक टेपिट पर मिला सकते हैं एक को तरीका यह होता है और प्यासरा तरीका यहे है कि सिंगल रांड एक रांड दो रांड टीन रांड चारां छे रांड में हम टेपित मिलाते हैं फाइरिं compliance मिलाने हैं तो आप हमारे वीडियो देख सकते हैं बाकी मैंने हीनों की और दूसरे काफी सारे विकल्स की मैंने वीडियो बनाई हुई है टाटा की मिले बनाई हुई है सिगना टाटा सिगना उनमें फाइरिंग ओडर के साफ से हम टेपिट मिलाते हैं तो वो वीडियो आप देख सकते हैं तो यहां पर आज हम बता रहे हैं आपको दो राउंड में टेपिट मिलाना किस तरीके से तो दो राउंड में सबसे पहले हम टोपीड मिलाएंगे तो हमें लेनी है टाइमिंग पोजिशन इंजन की टाइमिंग पोजिशन जिसमें टाइमिंग पोजिशन पे हमें ये देखना है कि दो पिश्टन टोप पे होने चीए वन और सिक्स ठीक है वन और सिक्स दो पिश्टन उसमें क्या होता है दुस्तो के 16 फिर से टोप प्रेते लेकिन इस बार फाइरिंग होती है सिक्स नमबर पर वन नमबर पर फाइरिंग नहीं होती है तो हमें ये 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 इस पे नहीं मिलारे हमें वन नमबर पर चरrá Chechnya तब हमें tap it मिलने हैं तो कौन कौन से मिलाने है वो हम बता देते आपको जैसे टाइम कोजिशन पर आपने इंजन को set किया है टोप पे दोनों पिश्टन है तो हमें सबसे पहले number one के दोनों पिश्ट वाल मिलने पढ़ेंगे दोनों वाल इंटेक और एकजोस ठीक है दोस्तों उसके बाद नमबर तीन एकजोस वाल सेकंड नमबर सिलेंडर का उसके बाद नमबर सिक्स एकजोस और सेवन इंटेक दोनों वाल मिलेंगे तीन नमबर सिलेंडर के उसके बाद आपको मिलाना है दस दस दोन नमबर का वाल इंटेक वाल म सेकेंड राउंड यहाँ पर आप एरो का मारका देख चुके होंगे तो वो एरो का मारका आपको फिर से दूसरी सैट लेना है इस सैट से यानि कि इंजन पूरा एक राउंड गुमेगा और हमारा केम आदा राउंड गुमेगा केम जो है न दोस्तो जब इंजन पूरा एक राउंड गुमता है न तो केम आदा राउंड गुमता है और जब इंजन दो राउंड गुमता है तो केम पूरा एक राउंड गुमता है बस यही पोजिशन है केम की ठीक है दोस्तो तो यह चीज हमें केम का मार्क देखना है आदा लेकिन हमारा इंजन का एक राउंड पूरा मुकमल हो चुका है, पिश्टन फिर से 1-6 पर टोप पे आ चुके हैं, अब हमें 6 नंबर के दोनों वाल मिलाने हैं, और जो भाकी के वाल बचे हैं, वो सब वाल मिलाने हमें, ठीक है दोस्तों, और यहां पर फाइरिंग पोजिशन नंबर 6 सेलेंडर की है, तो यहां से हम स्टार्ट करेंगे इंटेक और एकचस वाल दोनों, 6 सेलेंडर के दोनों वाल 11 और 12, उसके बाद 5 सेलेंडर के वाल 9, शिर्फ एक वाल, फिर 8, फिर 5, फिर 4, नंबर 2 सेलेंडर का लश्ट 4, ठीक है दोस्तों, जैसे पहले राउंड में, हमने मिला है, 1, 2, 3, 6, 7, 10, फिर 2 राउंड आया, फिर हमने मिला है, 11, 12, 9, 8, 5, 4, तो यही है, कुछ इस परकार से टेपिट सेटिंग और फाइरिंग ओडर के साब से भी टेपिट सेटिंग होती है, वो कुछ अलग, तो उसके बारे में अगर आपको चान ना है या द टेट सकते हैं, काफी सारी वीडियो हमने बना ही हुए है, तो इसका फाइरिंग उडर भी वही है, जो टाटा का है, 15,36, 26, इसमें भी वह फाइरिंग उडर है, आप जाये, के साब से भी मिला सकते हैं, कोई प्रोपलम नहीं है, बस काम को आपको आराम से करना है, तसलीeg से कर दो गुट्टे का विठी हो टूर औरपरिकी हो ज़से नियुगे नियुगा। आज नियुक्त बड़े लेगे लेगे जाम परिक्भूरल्दे वाला गाम। पानी पीने और ने कहुत कोटाम कोटे यह नहीं आता गड़ेश रुपे गड़ेश अठी है और वो एकदम आया जो पुच्छा इंदिन जी वो जे मिस्ट्री है हुट हारा नोलेज भुट हो जिन जो धन से होट ही जो कम आ अचछा एक अचा जो आद्यों मिल गणतन है यह आध्यरा बाहरा एंचानि यह ऊड़ा ज्केक तार्म यह लोगा नमबर के पर ना संब मिलना जाए तो एक पर यह दो थोड़ा यह जाए गा यह यह आत्म पर नब करते हैं कि मना इसान याद मेरा भी है फोड़ फोड़ पूड़ एक साथ जो मिल गांगे वो टाइड हो जाएगे जो नी बिलेगों डिले रहेगे कि अन्यमत पुछ और दिया मारी है कुछ प्रिजबारी है कर दो चीलिया खोल लाना है नट यूच करनी नट याली नट है आए यह लगी शकुर तो जागा जेर नट मूच करने बात यह पचास के लिए चानिस न मिलाओ यह बड़ी चीलिया नट बड़ी चीलिया नट है न गटे रहा है कि अ कि कि किर्फ़ए भी डेर पे मिस्तड़ी बात देज अ नट जिस्ट जनागर जटे इंजलगे नट हुआ कि अ कि कि अध्या तर्ष्टा घ्या और जा था कि अध्या क्रशिए कि ताब अच्छीम है याज चिश लगना उसमे ढोल लगना हा ईताब रावं सुना आप अब लेना आपके साभी लेड़ लेगे अब लेगे अबेडिके अबर लेगे आईये दियुक्त के अच्छा के नियुक्त करे की थे शुब्याइब डूद्श्य नियुक्त टी लिगी ठावार şu कड़क आवा जाती, किस्टावड़ी देखे लिए कड़क आवा जाती, कड़क आवा जाती, कि कड़क जैसे क्यों चीज़ जदा एडवास लगगे हो ऐसी आवा जाती, इस नहीं तोड़क गराम होने बाद फिर आवा चंड़ी हो, तीस तो नीचे आवा ले लो तो गैस यही था टेपट का फूरा श्टेब ऐस्टेफ जानकरिये आपको समझ में आ गया होगा I hope आप समझ गयेँ अगर आपको समझ में नहीं आया है अपकी तो आप हमें कमेंट करके जवर बता सकते हैं हम आपके कमेंट का जवाब शरूर देंगे तो फिलाल ये दो राउंड में इसी तरीकी से टेपिट मिलाए जाते हैं और आप किस तरीके से मिलते हैं वो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं आगे का प्रोसेस हम जान देते हैं गाड़ी में आप डीजल लाइन को कम्प्रेट करके हम इसे स्टार्ट करने वाद हैं तो स्टार्टिंग में आप देखना किस तरीके से इसका साउंड है और आपको साउंड किसा लगता है कमेंट बॉक्स में चुरूर बताएंगा आ अजया भी इसमें नोजल कंप्लेट लग चुकिए है डीजन लाइने कंप्लेट हो चुकि है और फिर हम हुआ इसको स्टार्ट दने वाला हैं कप्लेट हो चुका है इंचर और बढं़ भी कवर लगते हैं टेपिट कवर आप जेख सकते हैं कुछ इस तरीका प्लाश्टिक का टेपिट कवर आता है इसका यहां पर नोजल पाइप टाइट करके एक चौस में लग जाएगा उसके बाद यह है इंटेक में पॉर्ट और एक चौस तो पहले से ही लग चुका था इंटेक में जाओाल ने झाल यहां तो नहां पॉर्ट कर भोर्ट पादाएट कर दोड़बगल यहां था खो लुओड़बगल थाल दोड़वल शोड़़खशन हीमाय झाल, क्योल पॉर्ट खब टूड़ी घद बाज़ीं कि अक Calvin बच्डेंदों ए जयू है आपित UP पार है तो गाइज अब हम आच चुके हैं काईडी के टेस्ट पर तो आप बता इए कि आपको गाईडी का साउंड कैसा लगा सबसे पहले तो कमेंड बाक्स में आप बताएए कि साउंड कैसा लगा और इस वीडियो को लाइक जूरूर करिएगा तो उस्तों काफी मेहनत लग साथ कोई वीडियो अपलोड किये मैं तो आप इस पर अच्छे से दबा की लाइक करें तो अभी हम इसको स्टार्ट करेंगे गाड़ी को और इसके अंदर EDC लाइट जो इंजन चेक की लाइट आ रही है किस कारण से आ रही है और वह देखेंगे बाक्या गाड़ी आर्पेम पूरा ले रही है कोई प्रोब्लम निया गाड़ी है इंजन में सांड में बस इसमें EDC लाइट इंजन चेक की लाइट जो आ रही है किस कारण से आ रही है तो वह हम इसी में चेक करेंगे कोई स्कैनर नहीं सब कुछ इसी में करेंगे तो देखते हैं इसमें क्या प्रोब् तो अभी इसमें फोल्ड को चेक कर लिते हैं कौन सा फोल्ड को और हादाई किस कारन से ये डी सी लाइट आप लेए वेज्ट गाड़ी में कोई प्रोब्लम नहीं है देख लेते हैं क्या प्रोब्लम है एक टीजेश को क्या प्रोब्लम हो रही है तो गाइस अभी हम इसमें गारी इस्टार कर लेते हैं गारी इस्टार के बाद ही इसमें प्रोब्लम देखेंगे तो रही हमने गारी इस्टार कर लिए तो चलिए हम इसमें फॉल वोर चेक कर लेते हैं लिए कि हमें इंटर करना पड़ेगा इंटर करने के बाद हमें तोड़ा सा नीचे आना पड़ेगा इसमें इसमें डाइग्नोस्टिक हम इसमें देंगे अपने पोल्ड वर्ट चेक करना है तो रेट पोल्ड पोल्ड से देखेंगे नहीं तो यहां पर हम इस पे तीन में चाहर नंबर पर पर देखते हैं तो इसके बादा में जाना परेगा इस एएस में अफ यहां पर दیکھ सकते हैं चीरो च्टसों पंदरा से चाहर तीन कॉर्ड है तो सब्सक्राइब कोई से में प्रॉबल्म talking श्यक तो इसमें यूरिया डलते हैं कि एक और भी इनेक्टिव में चला जाएगा तो गाड़ी की सारी प्रब्लेम खत्म हो जाएगी तो हम गाड़ी वड़े को बोलते हैं कि इसमें आप यूरिया डलाएए इसके बाद आपके इंजिन चेक लाइट नहीं आएए बागी और कोई प तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तो दोस्तों आप इजाज़त दीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई नए टोपिक के साथ नए प्रोब्लम के साथ तब तक के लिए बाई बाई